नमस्कार, कैसे हो दोस्तों? मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष। आज के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हमारे शिश्न के अंदर एक सफ़ेद सफ़ेद सा पदार्थ जम जाता है, जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं। ये सफ़ेद सफ़ेद सा पदार्थ क्या होता है और ये कहाँ से आता है और इससे हमें क्या क्या नुकसान हो सकते हैं, आज हम इसी बारे में बात करेंगे। दोस्तों, मेरे वीडियो में यही प्रयास मैं करता हूँ कि आपको वो सभी बातें बताई जा सके जो आपके जीवन में आपके काम आती हैं। तो ये सफ़ेद पदार्थ क्या होता है, ये क्यों बनता है, इससे हमें क्या क्या नुकसान हो सकते हैं और वो कौन सी एक होम्योपैथिक दवाई है जिससे ये प्रॉब्लम आपकी हमेशा के लिए ठीक हो जाती है, आज हम इसी बारे में बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज इसे जरूर सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ साथ बेल का आइकन जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। मैं इस चित्र के माध्यम से आपको बता देता हूँ। दोस्तों, ये हमारे शिश्न का ग्लांस होता है और उसके ऊपर की ये जो स्किन होती है, ये जो स्किन है, इसके अंदर यहाँ पर सफ़ेद सफ़ेद सा पदार्थ जम जाता है। इस हिस्से पर, इस हिस्से पर दोस्तों सफ़ेद सफ़ेद सा एक पदार्थ जम जाता है जो छोटी छोटी सफ़ेद सफ़ेद बॉल के रूप में आपको दिखाई देगा। दोस्तों, जब हम ग्लांस के ऊपर से ये स्किन हटाते हैं तो यहाँ पर हमें ये छोटी छोटी बॉल के रूप में सफ़ेद रंग का एक पदार्थ दिखाई देता है। इसे हम साइंटिफिक भाषा में समेग्मा कहते हैं, समेग्मा। तो दोस्तों, ये समेग्मा क्या होता है, ये कहाँ से आता है, इसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं और इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये समेग्मा किन लोगों में अधिक पाया जाता है, इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले तो वे लोग जो सफाई का ध्यान नहीं रखते, जो लोग सफाई का ध्यान नहीं रखते उनमें यह स्मेग्मा बहुत अधिक मात्रा में बनता रहता है। दूसरा, वे लोग जो डायबिटीज पेशेंट हैं उनकी स्किन के नीचे बहुत ज़्यादा मात्रा में बनता रहता है। तीसरे दोस्तों, वे लोग हैं जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है उन लोगों में भी स्मेग्मा बहुत ज़्यादा मात्रा में बनता है। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया कि तीन तरह के लोगों में ये ज़्यादा मात्रा में बनता है। एक तो जो सफाई नहीं रखते, दूसरा जो डायबिटीज पेशेंट है, तीसरा जो कमज़ोर है, जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, उनमें ये ज़्यादा मात्रा में बनता है। तो इसके अंदर होता क्या क्या है, स्मेग्मा के अंदर होता क्या क्या है और ये किस चीज़ों से बनता है, ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों, स्मेग्मा के अंदर जो होता है वो होता है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया इसके अंदर होते हैं। दूसरा इसके अंदर होते हैं डेड स्किन, जो हमारी स्किन होती है वो डेड हो जाती है, वो इसके अंदर होती है। तीसरा दोस्तों, इसके अंदर होता है नेचुरल ऑयल, जो प्राकृतिक ऑयल हमारे शिश्न के अंदर बनता है, नेचुरल ऑयल, वो भी इसके अंदर होता है। तो तीन चीजें, ये जो सफेद सा पदार्थ होता है इसके अंदर होती है, बैक्टीरिया होते हैं, डेड स्किन होती है और नेचुरल ऑयल होता है। तो दोस्तों, स्मेग्मा अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में बनने लगे तो इसके क्या-क्या नुकसान होते हैं ये अब समझ लीजिए।
पहला तो दोस्तों इसका नुकसान होता है बदबू। इससे आपको बहुत ज़्यादा बदबू आएगी, आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा बदबू आएगी। दूसरा दोस्तों इसका नुकसान है, कभी-कभी इसमें इन्फेक्शन हो जाता है और लाली हो जाती है, यानी लाल स्किन हो जाती है, लाल स्किन हो जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है। इसकी वजह से ग्लांस के ऊपर दाने दाने से भी हो सकते हैं। तो दोस्तों स्मेग्मा की वजह से आप अगर सफाई ठीक से नहीं रखते हैं तो आपको इन्फेक्शन भी हो सकता है, उसके साथ साथ आपको खुजली हो सकती है। तो दोस्तों ये तीन नुकसान इस स्मेग्मा के हैं। आपको बदबू आएगी, आपके पार्टनर को बदबू आएगी, आपकी स्किन में इन्फेक्शन इसकी वजह से हो सकता है, खुजली आपको हो सकती है। जब आप अपने पार्टनर के साथ संबंध बनाओगे तो उसमें भी ये इन्फेक्शन चला जाएगा, तो उसके लिए भी गलत है। दोस्तों चलिए अब जान लेते हैं कि इसको ठीक कैसे करें ताकि ये फिर कभी ना हो और हमें इससे हमेशा के लिए मुक्ति मिल जाए। तो सबसे पहले तो दोस्तों सफाई, हम जब भी नहाएं इसकी अच्छी प्रकार से स्किन को ऊपर से हटा के अच्छी प्रकार से साबुन से इसको साफ करें। दूसरा दोस्तों नहाने के बाद में जब भी आप नहा चुके होते हैं तो नारियल तेल लगाएं। नारियल तेल नहाने के बाद जब आप लगाओगे स्किन को, इस स्किन को पीछे को करके अच्छे से प्रकार से नारियल तेल लगाएं तो इससे आपका स्मेग्मा जो इकट्ठा होता है वो फिर इकट्ठा नहीं होगा और ये समस्या आपकी ठीक हो जाएगी। तीसरा दोस्तों, अगर आपको प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, आपको वहाँ पर लाल लाल निशान हो गए हैं, बहुत ज़्यादा स्मेग्मा बन रहा है, आप रोज़ सफाई करते हो लेकिन रोज़ फिर से बन जाता है, तो ऐसी स्थिति में हमें मर्कसोल, ये एक होम्योपैथिक दवाई है मर्कसोल थर्टी पोटेंसी में, इसकी चार चार बूंदे दिन में तीन बार, अगर ये आपको केवल दस दिन तक लेनी है, दस दिन तक ये दवाई लेने के बाद में आपके शिश्न के अंदर जो भी इन्फेक्शन है, यहाँ पे रोज मैल इकट्ठा हो जाता है, स्मेग्मा इकट्ठा हो जाता है, खुजली होती है या लाल लाल ये फोर स्किन आपकी हो गई है, आपका ग्लांस लाल लाल हो गया है, तो इस समस्या को हमेशा के लिए ठीक करने के लिए आपको होम्योपैथिक दवाई मर्कसोल थर्टी पोटेंसी में चार चार बूंदे दिन में तीन बार दस दिन तक लेनी है। तो दस दिन तक ये दवाई लेने के बाद में आपके शिश्न के अंदर जो ये सफ़ेदी जमा हो जाती थी, ये समस्या आपकी हमेशा के लिए ठीक हो जाती है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको बताया, एक तो आपको साफ सफाई का बहुत ध्यान रखना है, अपने शिश्न की रोजाना आपको सफाई करनी है। सफाई करने के बाद में नारियल का तेल उसमें अप्लाई करना है। 90% चांस है कि इतना करने से ही आपकी स्मेग्मा की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर फिर भी यह समस्या ठीक नहीं हो रही है तो आपको मर्कसोल होम्योपैथिक दवाई चार चार बूंदे दिन में तीन बार दस दिन तक लेनी है, जिससे यह समस्या आपकी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक ज़रूर किया करें। अगर आपके कुछ क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैं कई बार आंसर नहीं दे पाता हूं, तो मुझे आप व्हाट्सएप पर पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं। मैं व्हाट्सएप पर आपके मैसेज का जवाब जरूर दूंगा। इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं। आप सभी दोस्तों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आपको मेरा नमस्कार।